नमस्कार सभी दर्शकों का Dustt Fragrance यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। और भलोठिया स्टड फार्म के पार्ट टू में फिर से एक बार हम मिल रहे हैं धर्म सिंह जी से। और आपसे जानते हैं हम कि आपके पास अभी जो अश्व हैं वो किस लाइन से हैं, क्या उनकी डिटेलिंग है। तो <clears throat> सर पहले बात करते हैं हम आर्यन के बारे में। इसको सब ज़्यादातर लोग जानते हैं कि आर्यन क्या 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 डिटेल है और कैसा है। बाकी जो नए देख रहे हैं और जो नए अश्वपालक हैं उनके लिए थोड़ा बता दें कि आर्यन घोड़े के बारे में थोड़ा सा डिटेलिंग।
ये सब पहले इस लाइन का है, अपने राज स्वरूप का बेटा है, डायरेक्ट राज स्वरूप का बेटा है।
जी। जी।
और माँ इसकी बहुत अच्छी लाइन की है। ये अपने लोकेंद्र सिंह जी राठौड़ जो हैं पोलो खेलते हैं, पोलो प्लेयर हैं,
जी, लोको बना जी।
उन लोगों बना की घोड़ी का ही है ये बच्चा, और उन्हीं से मैंने लिया था ये।
अच्छा। जी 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 जी। तो राज स्वरूप हो गया उदयपुर पैलेस लाइन से।
पहले इस लाइन का ही।
और इसका ग्रांड सन ग्रांड सायर हो गया सुल्तान, तो सुल्तान का पोता हो गया ये और राज स्वरूप का बच्चा।
सुल्तान, सुल्तान का पोता है ये। जी जी।
जी जी जी। तो कहाँ से आपने ये लिया था और कब लिया था, ये कुछ थोड़ा सा आइडिया?
ये मैंने लिया था, दो साल का बच्चा था जब ये, अपने ये लोकोबना से लिया था, कोटड़ी से।
हम्म, हम्म। अच्छा।
और अच्छी लाइन का है, लोकोबना भी खुद घोड़ों के बड़े पारखी हैं, उनके फादर भी बड़े अपने आप में बहुत ज़्यादा नॉलेज रखते थे घोड़ों की, तो उन्हीं की पसंद का मैंने लिया था, भाई आप ये ले जाओ ब्रीडिंग के लिए अच्छा रहेगा।
हम्म, हम्म, हम्म। जी जी। जी। जी जी जी।
तो मैं उनसे इसको दो साल के बच्चे को ही लेके आया था।
जी जी। और आ, अगर आप इसके हाइट के बारे में अगर बात करें।
हाइट इसकी सिक्सटी फोर है साहब।
अच्छा, हाइट 64 लगभग इसकी है।
हाँ।
आ, मार्किंग के बारे में आर्यन की बात करें अगर।
मार्क मार्किंग इसके दो पैर सफ़ेद हैं, पूरा ब्लेज है माथे पर।
जी जी जी।
और
जी, तो मार्किंग और हाइट के अलावा अगर हम जैसे बात करते हैं आर्यन के रिजल्ट्स की, तो इसकी ब्रीडिंग कब से शुरू कर दी हमने और कितने लगभग इसके रिजल्ट्स आ गए हैं?
इसकी कोई ज़्यादा हमने नहीं की, करीब लिमिटेड ही की है।
जी।
और हमारे पास इसके करीब तीन बच्चे तो हमारे पास ही हैं, और करीब इसके पच्चीस के करीब आसपास मार्केट में बच्चे हैं, और बहुत अच्छे ही हुए हैं सारे के सारे।
जी। जी जी जी। जी।
मतलब घोड़ियाँ हल्की भी थी, ठीक भी थी, अच्छी भी थी, लेकिन एक भी घोड़ी पे इसका रिजल्ट ख़राब नहीं है।
हम्म हम्म।
ये हंड्रेड परसेंट प्रोन ऑस्ट्रेलियन है,
मतलब हर तरह की घोड़ी पे इसने रिजल्ट दिया है और अच्छा ही दिया है।
हर तरह की घोड़ी पे, और अपने आप पर ही बच्चा लाता है ये।
अच्छा अच्छा अच्छा।
वही दो पैर सफ़ेद, पूरा पट्टा और बढ़िया मार्किंग के बच्चे लाता है।
हम्म हम्म हम्म।
दूसरी बात, इसकी जो सबसे अच्छी विशेषता ये है कि ये टेम्परामेंटल का बहुत अच्छा है।
जी जी जी। हम्म हम्म।
हाँ, इसके बच्चे इतने शरीफ हैं, बहुत ही शांत स्वभाव के हैं।
टेम्परामेंट बहुत अच्छा है इसका। जी। जी जी जी।
और बोन वाइज बहुत मज़बूत हैं।
हम्म हम्म हम्म।
अच्छी हमारे खुद की घोड़ियाँ भी हैं, बाहर की भी लिमिटेड मिलने वालों की घोड़ियों पर छोड़ा था इसको।
जी जी जी।
तो अच्छे बच्चे हैं सारे भी, हाइट भी अच्छी है, एक तो पंजाब में है, सिक्सटी सिक्स का है बच्चा, स्वास्तिक नाम से हमने दिया था, बहुत ही अच्छा बच्चा है।
जी। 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 जी।
एक घोड़ी उनके पास है, बच्ची इसकी मंडावा वालों से ली थी अपने, गुप्ता जी हैं पंजाब के, वो भी सिक्सटी फोर है।
हम्म हम्म। ओके।
और मेरे पास हैं दो तीन बच्चे, वो भी बहुत अच्छे हैं इसके।
जी।
जहाँ जहाँ भी इसके बच्चे गए ना, हरियाणा में एक बच्ची है इसकी, जहाँ जहाँ भी गए हैं ना, जिन जिनको हमने दिया है ना, वो दोबारा ही कहते हैं साहब एक और दो।
हरियाणा में भी एक बच्ची है ना इसकी शायद? जी। एक पंचकल्याण बच्चा भी इसका तैयार हो रहा है शायद अभी गंगानगर शायद हनुमान।
पंच कल्याण बच्चा है वो अमनदीप के पास है, बहुत ही अच्छा बच्चा है, दो साल का ही सिक्सटी टू से ऊपर है और बहुत सुंदर बच्चा है।
जी जी जी। जी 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 जी। जी तो जैसे आज के ज़माने में मार्केट को देखते हुए जो जो प्राइस की बात चल रही है घोड़ों के तो आर्यन के रिजल्ट्स अब तक किस तरह के प्राइजेज में बिक रहे हैं जा रहे हैं और खरीदे खरीदे बेचे जा रहे हैं?
नहीं, बहुत अच्छी प्राइस में बिके हैं, हमने भी बहुत अच्छी में बेचा है घोड़ा।
जी।
और एक दो बच्चे हमने दिल्ली में भी दिए, वो भी अच्छी प्राइस में दिए, उनको भी हमारे से लेके गए, उससे डबल डबल पैसे दे रहे हैं, लेकिन वो बेच नहीं रहे।
जी। जी जी जी। Okay okay okay. मतलब अच्छी प्राइस मतलब बहुत लैक्स हाफ हाफ सी आर के आसपास सी आर के आसपास।
बहुत अच्छी प्राइस मिलती है। और सबसे बड़ी बात यह है, घोड़े बेचने वाले जो है ना, उनको आप ये कहो भाई मेरा घोड़ा वापस ले लो, तो वो किसी भी सूरत में उस प्राइस में उसको वापस नहीं लेंगे।
जी। जी। हम्म। नहीं ले सकते।
हम अगले को एक गारंटी देते हैं भाई आपने जो हमारे से लिया है ना, उससे पचास हज़ार ज़्यादा लेके हमें वापस दे दो।
हम्म। वापस दे जाना।
लेकिन एक भी आदमी ये नहीं कहता नहीं वापस, वो हमें कहते हैं कि आप और दो हमें एक, इसका कोई बच्चा या बच्ची एक और दो।
जी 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 जी। जी जी जी। तो ये होता है एक प्रूवन ब्रीडिंग और प्रूवन सेल परचेज कह लो उसको हर तरीके से।
हाँ, ये इसकी खासियत है। हमारे दिल्ली के मेरे जानकार हैं वकील साहब यादव साहब, उनके पास दो बच्चे हैं, वो कह रहे दोबारा आपके पैदा होगा ना जब मेरी फर्स्ट बुकिंग कर लो आप, मेरे को एक बच्चा और चाहिए इसका।
जी। जी। अच्छा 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 अच्छा।
हर आदमी जिसको दिया वही कहता है एक और दो।
जी जी जी। तो आपके पास अ, इसकी पहली शायद इसकी जो ब्रीडिंग आपने हुई।
हाँ, पहली फर्स्ट रिजल्ट जो है वो हमारे चकोरी नाम की एक बच्ची है, बहुत अच्छी है।
हम्म। हम्म। तो क्या उसका चकोरी का चकोरी की डैम साइड की अगर बात करें तो?
उसकी मदर तो सब वो बहुत ही अच्छी है, फूल माल माल की प्योर फूल माल है, बालनी मठ की घोड़ी है, चको वो इसकी कोयल नाम की, बहुत ही बेस्ट क्वालिटी की घोड़ी है।
जी। जी। कोयल की। जी जी जी।
आज ऐसी घोड़ियाँ तो आजकल मिलती नहीं है।
जी जी जी।
उसकी बेटी है वो और आर्यन की है वो।
जी। मैं दर्शकों को बता दूं कि ये आगे की आगे से सब डिटेल्स मैं इसलिए बता पा रहा हूं क्योंकि मैं आ, मैंने भलोठिया स्टड फार्म से सीखा है, मैंने आपसे सीखा है बहुत, मैंने विक्कू भाई साहब से बहुत सीखा है और आर्यन को देख देख के हम लोगों ने घोड़ों के बारे में सीखा है सब, तो ये यहीं से शौक़ लगा, इसलिए सब डिटेलिंग के बारे में थोड़ा सा आइडिया है और लोगों को, दर्शकों को ये नॉलेज पहुंचाना के लिए मैंने ये आज वीडियो अपलोड किया है। तो सर आपके पास अगर आज की तारीख में अगर बात की जाए तो आपकी जैसे आपके पास पैलेस लाइन का घोड़ा है और इसके रिजल्ट्स जो आप इधर जो आप मारवाड़ी अश्व जगत में आप जो योगदान कर रहे हैं, इधर आप जो अच्छे ब्रीडर्स के पास अच्छे हॉर्स घोड़ा पालन जो कर रहे हैं उन लोगों के पास आप आपके घोड़े के रिजल्ट जा रहे हैं। तो आप अगर मैं बात करूं आपके फेवरेट ब्लड लाइन की, अगर आपकी फेवरेट लाइन की अगर बात करें तो आपकी चहीती लाइन कौन सी है अगर सारे घोड़ों में अगर बात की जाए तो?
हम तो पहले से लाइन ही ब्रीड कर रहे हैं क्योंकि ये इसकी खासियत ये है कि एक तो टेम्परामेंटल के बहुत अच्छे हैं।
जी। जी।
कोई किसी को काटना, लात मारना, बदमाशी करना कुछ नहीं है।
जी।
घोड़े चाहे घोड़ियाँ हों चाहे घोड़े हो, तो इसलिए हमारे पसंदीदा लाइन है।
हम्म हम्म।
और इसके मैंने अभी एक बच्चा और ख़रीदा है,
हम्म हम्म हम्म। अच्छा, तो उसके बारे में थोड़ा बताएं जो अभी नया बच्चा आप जिसकी बात कर रहे हैं।
हंसराज नाम का, अभी लिया है। अभी वो तीन साल का हो गया, दो दांत किए अभी, और ग्रे कलर, उसकी माँ ग्रे है, वो भी मैंने लोकबना से लिया है और बहुत अच्छा बच्चा है, ग्रे कलर, राजस्वरूप है, डायरेक्ट राजस्वरूप का है।
जी। ओके। जी। उसका सायर भी राजस्वरूप है? अच्छा, तो राजस्वरूप का ही बच्चा हो गया वो।
हाँ, और अभी दो दांत में सिक्सटी फोर है वो।
तो दूसरा घोड़ा आपके पास राजस्वरूप का ये हो गया है।
हाँ,
अच्छा, तो उसकी टू टीथ में इसकी हाइट सिक्सटी फोर है।
सिक्सटी फोर है, पक्की सिक्सटी फोर है।
अच्छा, इसकी मार्किंग के बारे में अगर बात करें तो?
मार्किंग तो अभी ये ग्रे बनेगा मेरे ख्याल से।
अच्छा।
वो इसमें ग्रे में सबसे बड़ी खासियत है इसकी कि इसके चारों सुम काले हैं।
हम्म। अच्छा, इस घोड़े के।
हाँ, जो ग्रे में आपको बहुत कम घोड़ों मिलते हैं।
जी।
एक पैर सफ़ेद मिलेगा, दो मिलेंगे, चारों भी मिल जाएंगे, लेकिन इसके चारों पैर बिल्कुल काले हैं, जो आपको बहुत कम घोड़ों में आपको कोई मिले तो मुझे बताना।
हम्म। जी। काले हैं। तो इसकी क्या इसके क्या फ़ायदे हैं?
ये मजबूत सुम है बिल्कुल, बहुत मजबूत, हाँ बहुत मजबूत सुम है,
अच्छा, मजबूत सूम है। काला सूम होने की वजह से वो मजबूत रहता है। तो ऐसे घोड़े राइडिंग में भी अच्छे रहते हैं और अलाइनमेंट अच्छा रहता है।
बहुत मजबूत सुम है और ये है भी बड़ा मजबूत।
जी जी जी।
और आप भी सब जगह जाते हो, अच्छे अच्छे घोड़ों वालों के पास जाते हो, कहीं भी आपको ग्रे घोड़ा अगर चारों सुम बिल्कुल काले हों तो आप मुझे ज़रूर बताना कि साहब मैंने वहाँ देखा एक।
जी जी। जी जी जी, डेफिनेटली। मतलब आप ये इसलिए बोल पा रहे हैं कि ये इसलिए बात कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं इसमें अच्छी बात होती है, कहीं ना कहीं ये इसकी खासियत है कहीं ना कहीं।
हाँ, ये इसकी खासियत है।
जी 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 जी। तो इससे क्या आशा एक्सपेक्टेशन है आपकी आगे जाके?
इससे भी हम ब्रीडिंग ही करना चाहते हैं, लेकिन इसके बच्चे ग्रे होंगे तो हम एक दो ग्रे घोड़ियाँ लेके, वो एक तो ले ली हमने अभी, एक दो और लेने में है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी। तो इसका हाइट का चलन चल रहा है आजकल, तो हाइट के बारे में, हाइट के को ध्यान में रखते हुए आपने ये लिया?
हाँ, इसमें लिया राइट तो इसकी सिक्सटी फाइव सिक्सटी सिक्स जाएगी।
जी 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 जी। तो अ, आर
और हमा, हमारी हाइट में सब सबसे बड़ा फ़ायदा है, हम नॉर्मल डाइट दे रहे हैं बिल्कुल।
जी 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 जी, बिल्कुल।
वो जो इनके माँ बाप के हिसाब से ही हाइट बढ़ रही है, बिल्कुल नॉर्मल डाइट में, कोई सप्लीमेंट वगैरह नहीं, कुछ नहीं।
हम्म हम्म हम्म, जी। जी जी जी। तो अभी जैसे आर्यन के काफ़ी बच्चे आपने सेल कर दिए हैं और कुछ बच्चे इसके आपके पास भी हैं, तो जो आपके पास रखे हुए हैं उनमें क्या ख़ास बात आपने ऐसी देखी जिन उनको आपने अपने घर में ही रखा, उनको दिया नहीं?
जी। वो हमारे क्या है सब एक ये चकोरी तो क्या है, इसकी माँ जो है वो उम्रदार है।
हम्म। जी।
अब मान लो एक अच्छी बच्ची किसी को दे दें, फिर हमारे पास क्या रहेगा।
जी जी जी।
तो इसलिए इसकी ब्रीडिंग आगे बढ़ाने के लिए लाइन को ज़िंदा रखने के लिए हमने इसकी बच्ची रख ली।
जी। जी, जी, जी। ओके, माँ साइड से स्ट्रॉन्ग है, फादर साइड से स्ट्रॉन्ग है, तो सब तरह से स्ट्रॉन्ग है।
मासा ऐसे सब तरह से स्ट्रॉन्ग है वो, कहीं चूक नहीं है उसमें।
तो मतलब दोनों साइड से 5-5 पीढ़ी, 6-6 पीढ़ी आप देख सकते हो।
पाँच पाँच छः छः पीढ़ी नोन है।
नोन है।
दूसरी बात को आप कितना ही बड़ा जानकार घोड़ों को लिया हो, वो उस बच्ची में कोई किसी तरह की ये नहीं कमी निकाल सकता कि भाई यहाँ चूक है।
हुँ।
मार्किंग में, बनावट में, कान में, चेस्ट में, पुट्ठे में कहीं कमी नहीं है।
यहाँ चूक। तो वो हर तरीके से अपने आप को प्रूव करती है मतलब।
प्रूव करती है वो।
मारवाड़ी होने का वो मतलब पूरा प्रमाण है पूरा ये।
मारवाड़ी होने का प्रमाण वो अपने आप ही देती है, बताने की ज़रूरत नहीं।
<laughs> जी, जी, बिल्कुल। क्योंकि आप भी घोड़ों के बहुत पारखी हैं, 40 साल का आपका एक्सपीरियंस है, तो उस हिसाब से आपने उसको रखा है।
वो अच्छी है हमने बहुत उसको काफ़ी ग्राहक बहुत आए उसके, लेकिन हमने दी नहीं सब उसको और पैसे भी बहुत अच्छे दे रहे थे।
जी, जी, जी। देखिए जैसे अ, जो जो अ, देखते हैं, जो चैनल को देखते हैं, जो वीडियोज़ को देखते हैं, उनमें क्यूरियोसिटी रहती है कि कितने में कितने प्राइसेज़ में घोड़े बिक रहे हैं, खरीद रहे हैं। तो चकोरी के अगर अगर ब बात की जाए तो चकोरी की कितनी प्राइस तक आपकी लग <laughs> जी, जी, जी।
नहीं, अच्छी मिल रही थी, मैं बताऊँ आपको। कोई भी ये नहीं कि भाई कोई गलत बात है, अच्छे पैसे मिल रहे थे, लेकिन हमने जान के उसको नहीं दी, ब्रीडिंग करेंगे उससे।
आज मूड सही नहीं है इसका। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। अ, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
हमारे पास एक समस्या आ रही है अभी कि इसके हटके लाइन का कोई घोड़ा चाहिए।
हुँ। अच्छा।
हम मतलब इन ब्रीडिंग के नज़दीक ही नहीं जाना चाहते।
जी, जी। अगर आपके यहाँ पे अगर आपके पास एनिमल्स बढ़ रहे हैं तो आपको एक डिफरेंट लाइन रखनी ही पड़ेगी।
डिफरेंट लाइन का एक घोड़ा हम बच्चा कोई ला के तैयार करेंगे,
रखनी ही पड़ेगी आपको। तो मेरे चैनल के माध्यम से मैं ज़रूर बता देता हूँ कि अ, अगर कोई अच्छा स्टैलियन या कोई अच्छा कोल्ट अ, देना चाहता है अपने यहाँ से तो आप ज़रूर संपर्क करें।
हमारी लाइन से हटके
हमारी लाइन से मतलब पैलेस लाइन से हट के कोई अगर देना चाहता है तो आप ज़रूर कांटेक्ट कर सकते हैं।
हटके।
भलोठिया स्टड फार्म में अ, विक-, विकास सिंह जी हैं और आप अ, से बात कर सकते हैं। सो सर ख़ास कुछ बात आप आज के लोगों को, आज के अ, यूथ को और आज के लोगों को जो, जो अश्व पालन में आ रहे हैं उनको कुछ बताना चाहते हैं तो प्लीज़।
नहीं, यूथ का काफ़ी झुकाव हुआ सब अभी पिछले दस साल से यूथ खूब आ रहे हैं इसमें और काफ़ी इम्प्रूवमेंट भी हुआ है लाइन में।
हाँ। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। ओके।
लोग छांट छांट के ले जा रहे हैं, अच्छे पैसे दे दे के ले जा रहे हैं, ब्रीडिंग कर रहे हैं।
हम्म, हम्म।
तो इससे काफ़ी
तो क्यों ये सुधार आ रहा है पहले से अब तक में, क्या ये इस सुधार आने की वजह क्या हो सकती है सर?
वजह क्या लोगों का लगाव हो गया सब घोड़ों की तरफ। घोड़ा एक मतलब एक तरह से सरदारी का सिंबल हो गया,
जी, जी, जी। ओके, रॉयल्टी का साइन हो गया।
रॉयल्टी का, इसलिए लोग खूब ले रहे हैं और नए बच्चे खूब आ रहे हैं इसमें और स्पोर्ट्स में भी खूब आ रहे हैं घोड़ों से।
जी, जी, जी। जी, जी। जी, जी, जी।
कई अच्छी अच्छी नेशनल क्वालिफाई करके नौकरी भी लगे हैं इसमें खूब।
Okay, okay, okay. तो रो, रोज़गार के लिए भी कहीं ना कहीं साधन खुल रहे हैं, बिजनेस भी खुल रहा है।
तो ये रोज़गार के लिए भी अच्छा है, हाँ सब तरह से अच्छा है। हाँ दूसरी बात
जी, जी, जी। तो मैं, मैं सुनना, मैं ये सुनना चाह रहा था कि यू, यूट्यूबर्स की वजह से भी मार्केट बढ़ रहा है।
नहीं, बिल्कुल बढ़ रहा है सब, यूट्यूबर्स ने तो फैलाया इसको, नहीं तो वो आम आदमी को पता ही नहीं था।
जी, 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 जी। नहीं, बिल्कुल सर।
अब कहीं का पूरे हिंदुस्तान का कहीं भी अच्छा घोड़ा है, वो शाम तक पता लग जाएगा अपने पास।
सोशल मीडिया बहुत बड़ा बहुत बड़ा योगदान है, बहुत बड़ा योग जी, फ़ेसबुक है, यूट्यूब है, इंस्टाग्राम है, यहाँ से आपको बहुत लोगों को अ, डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, डायरेक्ट ओनर का नंबर मिल जाता है, जो कि पहले बहुत सारी दिक्कतें आती थी, वो दिक्कतें अब नहीं आती है।
सोशल मीडिया और यूट्यूब की मार्फत उनका पूरी डिटेल आ जाती है। हाँ हाँ इनसे काफ़ी फ़ायदा है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो तो लास्ट का एक सवाल ज़्यादा समय नहीं लेते हुए मैं आपका एक सवाल करना चाहूँगा आपसे। आज के ज़माने में जो शोज़ जो जो मारवाड़ी अश्व जगत में जो शोज़ की बात हम कर रहे हैं, शोज़ जो चल रहे हैं जहाँ पे घोड़ों की मारवाड़ी अश्व की सब कैटेगरी के शोज़ होते हैं, वहाँ पे आप अगर मैं आपको कहूँ कि आप क्या पाँच पॉइंट्स आप देखना चाहते हैं जो कि सुधार के रूप में या अच्छाई के रूप में आप देखना चाहते हैं?
देखिए सब शो जो है, जो जिनमें जो हो रहा है वो आपको भी मेरे से ज़्यादा पता है भाई क्या हो रहा है।
<laughs> सर सर बिल्कुल।
लेकिन फिर भी चलो उससे घोड़ों को बढ़ावा मिला है, कोई नुकसान नहीं हुआ।
जी जी जी।
जो भी शो हैं, अच्छे हैं, कैसे हैं, क्या है, वो अलग बात है।
हम्म हम्म हम्म, जी।
लेकिन मेरे एक दो चार सुझाव हैं।
जी।
एक तो क्या है कि जितने भी शो होते हैं ना, उसमें फ़र्स्ट टेन एनिमल इनको छांटने चाहिए।
हम्म हम्म हम्म। First ten animal टॉप टेन.
first ten, दस घोड़े टॉप टेन छांट के और उनको सर्टिफिकेट देनी चाहिए टॉप टेन की।
ठीक है। ठीक है ठीक है।
टॉप टेन के बाद जो एक दो तीन जो करना है, फ़र्स्ट सेकंड थर्ड, वो ये उनमें से कर लें, अपने जैसे वैसे कर लें, कोई वो नहीं है।
हम्म। जी। अपने जैसे कर लें, सही बात।
लेकिन उससे क्या होगा कि ब्रीडर मान लो हज़ार किलोमीटर से चल के इनके पास आता है और उसका घोड़ा अच्छा है और उसको कहीं लाइन में ही आप टिकने नहीं देते तो उसको बड़ी तकलीफ़ होती है।
जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। सही बात है।
अब टॉप टेन में आने के बाद उसको ये संतुष्टि होगी कि चलो यार हिंदुस्तान के दस घोड़ों में तो है अपना, तो वो इनको करना चाहिए, डिमोटिवेट नहीं होता।
जी जी जी। डिमोटिवेट नहीं होता आदमी डीमोटिवेट नहीं होता, प्रोत्साहन मिलता है।
दूसरी बात, अच्छे घोड़े तीन में रह भी जाते हैं सब। आजकल अच्छे शो में तो कई दस दस पंद्रह पंद्रह बीस बीस घोड़े बहुत अच्छे आते हैं,
जी। हाँ, आजकल तो वैसे भी घोड़े ज़्यादा ज़्यादा जो है वो भागीदारी लेने लगे हैं शोज़ में, तो सारे के सारे घोड़े तो विनर नहीं हो सकते, लेकिन
भागीदारी लेने लगे लोग, बिना नहीं हो सके, तैयारी भी खूब कराते हैं लोग, छः छः महीने लगे रहते हैं।
जी, लेकिन सबके लिए कुछ ना कुछ प्रोत्साहन होना चाहिए।
अब उनको कुछ न कुछ आए हो को वो कहते हैं ना रोते हुए आँसू पूछने चाहिए, तो उनको कुछ न कुछ इनको देना चाहिए।
आँसू पोंछने चाहिए।
एक नंबर दो, इसकी जो भी शो होते हैं ना उनकी वीडियोग्राफी होनी चाहिए पूरी की पूरी, नंबरों के लिए बिल्कुल मतलब पारदर्शिता हो।
जी, जी, जी। जी। जी।
कोई आदमी ये पूछना चाहे
जैसे हमारे संविधान में है स्वतंत्र मीडिया, तो स्वतंत्र मीडिया होनी चाहिए मतलब।
होता नहीं चाहिए।
हम्म।
कोई भी जैसे आपका घोड़ा है, मेरा घोड़ा है, मैं पूछूं साहब इसमें इसके कितने नंबर दिए, तो वो बताएंगे भाई हमने इसके नेक के इतने दिए हैं, और चीज़ के इतने दिए हैं, टेम्परामेंटल के इतने दिए।
जी। जी, जी, जी।
नंबर जो मेन चीज़ जो तीसरी बात है, इनकी मैनुअल में ये लिखा हुआ है कि टेम्परामेंटल का अगर घोड़ा ख़राब होगा तो उसके नंबर काट लिए जाए।
जी। जी। जी।
ये मेरे पास बोनी बना के एक बुकलेट जारी की हुई है जो मेरे पास है, मैंने उसमें पढ़ा है।
जी।
और यहाँ फर्स्ट वो ही आता है जो सबसे ख़राब टेम्परामेंटल का होता है, जो खड़ा हो जाए, रुके नहीं, बटके भरे, लातें मार रहा है, वो ये मानो कि फ़र्स्ट आने की पहली सीढ़ी तो पार कर ली उसने।
अच्छा, जी। हाँ, लातें मार रहा है, काटने को दौड़ रहा है। अच्छा।
जो घोड़ा बढ़िया आराम से तसल्ली से खड़ा है, बहुत अच्छा है, वो बनिस्पत उसके बदमाश के सामने टिकेगा नहीं।
हाँ। तो फिर कैसा टेम्परामेंट?
तो ये इनका सुधार करना है, खुद के टेम्परामेंटल के लिए इन्होंने लिख रखा अपनी गाइडलाइन में कि भाई घोड़े का टेम्परामेंटल अच्छा नहीं होगा तो माइनस नंबर होंगे उसके।
सही बात है। माइनस मार्किंग होगी।
इस पर कोई ध्यान नहीं देता।
ठीक है।
चौथी बात है मार्किंग की।
मार्किंग।
अब मार्किंग भी घोड़े का आभूषण है।
जी।
जैसे आदमी और जो गहना पहनते हैं तो उससे उनकी थोड़ी सुंदरता बढ़ जाती है।
जी, सुंदरता बढ़ जाती है।
इसी तरह से मार्किंग भी घोड़े का आभूषण है, उसके गहने हैं ये, उस पर भी ध्यान देना चाहिए, क्योंकि भगवान ने उसको अच्छी चीज़ दी है तो उसको आप कंसिडर करो।
जी। बिल्कुल सही बात है। हुँ, हुँ। जी। मार
परमात्मा की देन है मार्किंग, कोई आदमी तो बनाता नहीं, तो उस पर भी थोड़ा सा इनको दो चार पाँच पॉइंट उसके
जी। पुर पुराने समय से मार्किंग का ध्यान रखा जा रहा है, राजा महाराजाओं के समय से शुरू से रखा जा रहा है, तो अब उसको नेगलेक्ट क्यों किया जा रहा है, उस पे थोड़ा-सा ध्यान देना चाहिए।
शुरू से रख रहे हैं। स्टेट टाइम में तो गलत मार्किंग का घोड़ा लेते नहीं थे, और स्पेशल राजा के लिए जो घोड़ा होता था वो तो परफेक्ट मार्किंग का परफेक्ट परफेक्ट बाल भोरी का होता था।
जी। जी। जी, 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 जी।
तो अब भी चलो वो टाइम तो नहीं है, लेकिन थोड़ा बहुत इस पर ध्यान देना चाहिए, मार्किंग का भी पाँच चार नंबर उसमें होने चाहिए, ज़रूर विशेष ध्यान रखें।
हाँ, नस्ल सुधार के लिए ज़रूरी है कि आप मार्किंग का भी विशेष ध्यान रखें। जी, उस उससे घोड़े की सुंदरता भी बढ़ती है, आने वाली ब्रीड में भी अच्छा रहता है।
बढ़ती है।
सुधा जी।
रही पांचवी बात, पांचवी जब जजेज में भी थोड़ा मतभेद रहता है और पार्टी के मन में भी ये तकलीफ रहती है भाई मेरे साथ अन्याय किया, उस समय इनको पब्लिक ओपिनियन पर छोड़ देना चाहिए कि भाई जनता क्या कहती है,
जी। जी। हुँ, हुँ, हुँ।
जनता की भी सुननी चाहिए, उनकी थोड़ी बहुत भागीदारी जैसे जजों की जितनी है ना उससे दस पाँच पंद्रह परसेंट उनकी भी होनी चाहिए, उनकी ओपिनियन लेनी चाहिए कि भाई आम आदमी इस घोड़े के बारे में क्या कहता है, उसको भी कंसिडर करना चाहिए।
जी। हुँ, हुँ। जी। जी।
उसके बाद क्या है कि लोगों का और इसके प्रति रुझान होगा और आने वालों के लिए भी
बिल्कुल सही बात। जी, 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 जी। मतलब सिर्फ़ अ, जजेस सिर्फ़ जजेस का ओपिनियन नहीं, सिर्फ़ पब्लिक ओपिनियन भी होना चाहिए, चाहे वो पर्ची सिस्टम से हो, चाहे वोटिंग सिस्टम से हो, वो किसी भी तरीके से जो हाँ, एक सिस्टम बनना चाहिए उसका।
पब्लिक ओपिनियन भी होना चाहिए, कैसे भी हो, मतलब जो ठीक समझे, एक सिस्टम होना चाहिए कि भाई उनका क्राइटेरिया तय कर दें, जैसे भी करें, इन पर ही है भाई ये ओपन हाथ उठा के वोट वोटिंग कराना चाहते हैं या दस बीस आदमी को ओपिनियन लेना चाहते हैं, जैसे भी ठीक समझें वैसे इनको उसमें करना चाहिए।
क्राइटेरिया तय कर दें। हुँ। जी, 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 जी। जी, जी, जी।
और इससे फ़ायदा है घोड़ों को, नुकसान नहीं है, क्योंकि प्राइस भी इस शोज़ की वजह से बढ़ी है।
हुँ, हुँ, हुँ। हाँ, प्राइसेज़ में बिल्कुल मतलब बहुत अच्छा उछाल आया है।
हाँ उछाल आया है तो आम आदमी को मिलता भी अच्छा है और इससे काफ़ी फ़ायदा है, किसान को काफ़ी फ़ायदा है।
जी। किसान को भी फ़ायदा है इसको इसको अ, मतलब
पहले जो किसान की घोड़ी बीस हज़ार तीस हज़ार में बिकती थी, अब दो ढाई लाख में तीन लाख में बिक जाती है, तो उसको फ़ायदा हुआ है।
जी, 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 बिल्कुल।
और किसानों का रुझान भी अब लाइन की तरफ, ब्रीडिंग की तरफ हुआ है,
फ़ायदा है कहीं न कहीं। और इससे कहीं न कहीं मारवाड़ी घोड़ों में प्रोत्साहन ही मिलेगा, कहीं न कहीं नस्ल सुधार में प्रोत्साहन ही मिलेगा, कहीं इस इसकी तरफ इस घोड़े की तरफ ध्यान दिया जाएगा।
प्रोत्साहन मिलेगा इस।
जी, जी, जी। तो स्पोर्ट्स में भी कहीं न कहीं उसको
हाँ, उसमें दूसरा सब सोसाइटीज़ को एक होके और इसमें अपना क्या है ये एक्सपोर्ट के लिए इनको करना चाहिए, इंपोर्ट एक्सपोर्ट तो खुलवाना चाहिए घोड़ों का।
अ, जी। जी।
ताकि अच्छा हो।
थैंक यू और बहुत बहुत धन्यवाद सर। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपका पहुँचेगा मैक्सिमम लोगों तक, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक और इन पॉइंट्स पे ज़रूर ध्यान दिया जाएगा और ध्यान दिया जाना भी चाहिए क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि घोड़ों में और उनके शोज़ में <clears throat> सुधार लाएंगे और इस ब्रीड में और सुधार आने की और नस्ल सुधार में और बहुत योगदान होगा इसमें। सो थर्ड आपका चालीस बयालीस साल का जो एक्सपीरियंस है, आशा करता हूँ कि वो नए पशुपालकों के लिए योग मतलब हेल्पफुल रहेगा, सहायक रहेगा। धन्यवाद आपका अमूल्य समय देने के लिए।